हेलो साथियों, नमस्कार। स्वागत है आपका अपने चैनल Success junction एक कदम सफलता की ओर में, और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए MP patwari परीक्षा 2023 8 अप्रैल 2nd shift का एग्जाम एनालिसिस, जहां पर आज हम कवर करेंगे Hindi, English, math, reasoning, GK, science, computer management के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को। इन प्रश्नों को आज हमारे पास में भेजा है अंकित कटारे जी ने और श्रद्धा वेद जी ने। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। आप लोगों की वजह से हमें दर दर नहीं भटकना पड़ा, एक तरह से कह सकते हैं। और आप लोगों ने बहुत सारे प्रश्न, एग्जैक्ट प्रश्न हमारे पास में भेजे हैं। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी अन्य जितने भी लोग हैं जिनका एग्जाम आगे आने वाला है, वो लोग भी अपने प्रश्नों को इस व्हाट्सएप नंबर पर सत्तर बावन चौवन सेवन डबल जीरो थ्री पर जरूर से जरूर भेज दीजिएगा, ठीक है। जैसे ही आप एग्जाम सेंटर से बाहर निकलते हैं, जितने भी प्रश्न याद रहे आपको, आप जरूर भेज दीजिएगा, ठीक है। बाकी आपको कोई प्रश्न पूछना हो तो आप हमारी इंस्टाग्राम आईडी ये है, इस पर आप अपने प्रश्नों को पूछ सकते हैं। फॉलो कर लीजिए और अपने प्रश्नों को पूछ सकते हैं। कोई भी डाउट आपका हो, कोई भी कट ऑफ से रिलेटेड कोई बात हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एकदम ऑथेंटिक प्रश्न आपके सामने आ रहे हैं और हम आपको प्रूफ भी दिखाने वाले हैं कि यहाँ पर जो हमने आपकी वीडियो कराई थी ना इकोनॉमिक्स वाली, उससे बहुत सारे प्रश्न एज it is देखने को मिले हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, आज का पहला प्रश्न है, भारत के केंद्रीय बैंक की स्थापना कब की गई थी? मौद्रिक नीति वाली जो हमने वीडियो बनाई थी उसमें शुरुआत ही हमने भारतीय रिजर्व बैंक से की थी और भारतीय रिजर्व बैंक का पूरा इतिहास हमने बता दिया था। सेम टू सेम वही प्रश्न यहाँ पर देखने को मिला है। सही आंसर है 1 अप्रैल 1935 को भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी, ठीक है। चलिए पूरी जानकारी आपको देते हैं। तो देखिए, इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को reserve bank of India act 1934 के अनुसार हुई। भारत के अर्थज्ञ बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने भारतीय रिजर्व बैंक के, बैंक की स्थापना में अहम भूमिका निभाई। इसका केंद्रीय कार्यालय देख लीजिए तो केंद्रीय कार्यालय जो शुरुआत में है वो कोलकाता में था और 1937 में मुंबई आ गया। पहले यह एक निजी बैंक था, किंतु सन उन्नीस सौ उनचास में यह भारत सरकार का उपक्रम बन गया। और बात करते हैं कि वर्तमान में कौन है इसके जो गवर्नर हैं, तो शक्तिकांत दास भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर हैं, जिन्होंने 11 सितंबर 2018 को पदभार ग्रहण किया था, ठीक है। ये सारी जानकारी आपको भारतीय रिजर्व बैंक के बारे में बता दी। अब यहाँ से अगला कोई भी प्रश्न बनेगा तो आप बड़ी आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, जो भी टॉपिक ज़्यादा पूछा जाता है उसके ऊपर हम पर्टिकुलर वीडियो बना देते हैं। जैसे कि मौद्रिक नीति, CRR, base rate, bank rate, ये सब पूछी जा रही थी, तो इसके ऊपर ऑलरेडी हमने एक वीडियो बना दिया और वहाँ से तीन प्रश्न आज सुबह भी देखने को मिले थे, तीन प्रश्न आज शाम को भी देखने को मिले हैं सामान्य प्रबंधन में, ठीक है। अभी चलिए आगे बढ़ते हैं, सारी जानकारी आपको हम देने वाले हैं। भारत का सबसे कम क्षेत्रफल वाला राज्य कौन सा है? आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है गोवा। भारत का सबसे कम क्षेत्रफल वाला, वाला राज्य गोवा है। और जानकारी आपको देते हैं तो गोवा क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य है। गोवा को ऑपरेशन विजय के द्वारा उन्नीस सौ सतासी में भारत में जोड़ा गया था। गोवा में सभी भारतीय राज्यों में प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद सबसे अधिक है। ये भी हमने आपको बताया था कि जो गोवा की प्रति व्यक्ति आय है वो सबसे ज़्यादा है। कैसे निकाली जाती है प्रति व्यक्ति आय, ये भी हम आपको बता चुके हैं, ठीक है ना। ये सारी बातें आपको मौद्रिक नीति वाली वीडियो में बता चुके हैं। यहाँ से लगातार प्रश्न आ रहे हैं। जनसंख्या की दृष्टि से बात करते हैं तो सिक्किम भारत का सबसे छोटा राज्य है, ये भी आपको याद रखना है, आगे पूछा जा सकता है। क्षेत्रफल की बात करें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है और जनसंख्या में सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश है। सारा आपको स्टैटिक जीके हमने बता दिया।
कल सुबह करंट अफेयर की महत्वपूर्ण वीडियो आने वाली है जिसमें स्पोर्ट्स को कवर करेंगे और जो आपकी मृत्यु वाले प्रश्न पूछे जा रहे हैं, किसकी मृत्यु हुई है, कौन से पुरस्कार, कौन जो है वादक वाले प्रश्न पूछे जा रहे हैं कि ये संगीतकार कौन है, बांसुरी बजाने वाला कौन है, ये सारी चीज़ें पूछी जा रही हैं। इन सब के बारे में कल सुबह छः बजे वीडियो एग्जैक्ट आ जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनमें से किसका बांसुरी वादन से संबंध है? सही आंसर है हरिप्रसाद चौरसिया। ऑप्शन में भी दिया हुआ था हरिप्रसाद चौरसिया। अब जैसे वो वादन की तरफ पहुंच गया, वाद्य यंत्रों की तरफ, तो अब यहाँ से लगातार प्रश्न बनेंगे, तो इसके ऊपर जो है कल हम करंट अफेयर में साथ में इसको भी हम कवर कर लेंगे सुबह वाली वीडियो में, ठीक है। हरिप्रसाद चौरसिया या फिर पंडित हरिप्रसाद चौरसिया प्रसिद्ध बांसुरी वादक हैं। उन्हें भारत सरकार ने उन्नीस सौ बानवे में पद्म भूषण तथा सन 2000 में पद्म विभूषण से भी इनको सम्मानित किया गया है, ठीक है। चलिए, महिला एशिया कप का आयोजन कहाँ पर हुआ था? सही आंसर है बांग्लादेश। बांग्लादेश में जो है महिला एशिया कप का आयोजन हुआ था। कौन जीता था? भारत जीता था। चलिए आपको बताते थे। तो बांग्लादेश में खेले जा रहे वुमेन्स एशिया कप 2022 में भारतीय महिला क्रिकेट टीम लगातार आठवीं बार फाइनल में पहुंच गई है। यह टूर्नामेंट का आठवां सीजन है और भारतीय टीम अपने शानदार प्रदर्शन से हर बार खिताबी मुकाबले में पहुंची। जितनी बार आपका एशिया कप हुआ है हर बार भारतीय टीम जो है फाइनल में पहुंची है, ठीक है। भारत ने महिला एशिया कप चार बार वनडे फॉर्मेट में जीता है, जबकि तीन बार टी ट्वेंटी फॉर्मेट में खिताब अपने नाम किया है। भारत ने 2018 सीजन को छोड़ करके हर बार जो है इस खिताब पर कब्जा जमाया है एशिया कप पर, ठीक है। भारतीय महिला टीम ने इससे पहले 2004, 2005, 6, 2006, 2008, 2012 और 2016 में एशिया कप जीता था। भारत श्रीलंका को हराकर के सातवीं बार जो है इस बार जो है चैंपियन बना है भारत। भारत ने फाइनल में श्रीलंका को हराया। बांग्लादेश में एशिया कप हुआ। स्पोर्ट्स वाले प्रश्न कल आपको करंट अफेयर में देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि स्पोर्ट्स से बहुत ज़्यादा आज सुबह तीन प्रश्न स्पोर्ट के आए हैं, इसमें भी एक प्रश्न स्पोर्ट का पूछ लिया है, तो स्पोर्ट्स को हम कल सुबह कवर करने वाले हैं, ठीक है। चलिए, आईएमएफ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो क्रिस्टीना लेगार्ड जो हैं वर्तमान में आईएमएफ के प्रथम जो है वर्तमान में अध्यक्ष हैं। चलिए आईएमएफ की बात कर लेते हैं। बहुत सारे प्रश्न हैं तो थोड़ा स्पीड को तेज रखेंगे। बहुत सारे प्रश्न हमारे पास भेजे गए हैं, इसलिए आपसे निवेदन करते हैं कि जैसे ही आपका एग्जाम हो तुरंत हमें प्रश्न भेज दिया कीजिए। जो हम जगह जगह जाकर के प्रश्नों को कवर करते हैं, दोस्तों के पास फ़ोन लगाते हैं, ऐसा करते हैं। अगर आप भेज देंगे तो हमें इतना मतलब इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। तुरंत हमको प्रश्न मिल जाएंगे, तुरंत वीडियो लेकर के हम आ जाएंगे। चलिए, अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक कोष आईएमएफ संयुक्त राष्ट्र की एक प्रमुख वित्तीय एजेंसी है। इसका एक अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है जिसका मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में है, ठीक है, जिसमें 190 देश शामिल हैं। इसका बाकी ये पूरी जानकारी इसकी दी हुई है। चलिए आगे बढ़ते सीधे, ठीक है। 1944 में इसको स्थापित किया गया और 27 दिसंबर 1945 से इसने कार्य करना शुरू कर दिया था। मुख्यालय याद रखिएगा वॉशिंगटन डीसी में इसका मुख्यालय है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रस्तावना मूल संविधान का भाग है, किस समिति के द्वारा या फिर किस वाद में बताया गया था? तो केशवानंद भारती वाद में इसके बारे में बताया गया था कि प्रस्तावना मूल संविधान का हिस्सा है। चलिए पूरी जानकारी आपको देते हैं। देखिए, तो केशवानंद भारती मामले 1973 के दौरान सर्वोच्च न्यायालय द्वारा इसकी पुष्टि की गई थी। यह संविधान की प्रस्तावना सारांश या फिर सार है, ठीक है। एलआईसी ऑफ इंडिया मामले उन्नीस सौ पंचानवे के दौरान सर्वोच्च न्यायालय ने इसको दोहराया था कि प्रस्तावना संविधान का अभिन्न अंग है और पहली बार इसके बारे में जो है केशवानंद भारती वाद में बताया गया था, ठीक है। और केशवानंद भारती वाद में ही सबसे बड़ी जो है न्यायिक बेंच बैठी थी अब तक की, तेरह जजों की। चलिए, किस राज्य में फूलों की बारिश होती है, प्रश्न आया था। सही आंसर है केरल में। पूरी जानकारी आपको देते हैं। देखिए तो ग्रीष्मकालीन अवधि में कहवा उत्पादन वाले राज्य कर्नाटक और केरल में होने वाली वर्षा को फूलों की बौछार कहते हैं। ठीक है, यहाँ से प्रश्न बना था, अगर कर्नाटक ऑप्शन में नहीं था, केरल ही दिया होता था, केरल इसका आंसर हो जाएगा। अब प्रश्न कौन सा बन सकता है, तो शांत घाटी कहाँ पर है, तो शांत घाटी जो है केरला में है। फूलों की घाटी कहाँ पर है, तो फूलों की घाटी आपकी उत्तराखंड में है। ये दोनों प्रश्न आपको याद रखना है, स्टैटिक जीके के प्रश्न आगे बन सकते हैं। ठीक है, पेंसिल में किसका प्रयोग किया जाता है, सही आंसर है ग्रेफाइट। ग्रेफाइट का प्रयोग पेंसिल में किया जाता है। देखिए तो पेंसिल में ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह अत्यंत भंगुर यानी कि अत्यंत जो है मुलायम होता है। ग्रेफाइट जो है वो आपके कार्बन का एक अपर रूप होता है, सबसे मुलायम अपर रूप है कार्बन का। सबसे कठोर कौन सा, तो सबसे कठोर जो अपर रूप है कार्बन का वो आपका हीरा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है, तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है। पहले हम इसको आपको पूरा पढ़ा चुके हैं लिस्ट, एक बार फिर से आपको याद करा देते हैं क्योंकि यहाँ से लगातार हर शिफ्ट में प्रश्न बन रहे हैं। तो विटामिन ए से रतौंधी होगा, विटामिन बी से बेरी बेरी, विटामिन बी बारह से रुधिर की कमी या फिर आपको एनीमिया कह सकते हैं। ठीक है, विटामिन सी से स्कर्वी, विटामिन डी से सूखा रोग, विटामिन ई से जनन शक्ति का कम होना, ठीक है, विटामिन के से रुधिर का स्त्राव होना और जो आपका मांसपेशियों में ऐंठन और हीमोफीलिया नामक ये बीमारियां इन विटामिन की वजह से, कमी की वजह से होती हैं। ये सारी जानकारी हमने आपको दे दी। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ में आपको बता दें इसकी पीडीएफ आपको परसों सुबह जो है हमारे टेलीग्राम चैनल Success junction पर मिल जाएगी। टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, वैसे भी आप सर्च कर लीजिए Success junction, आपको तुरंत वहाँ पर लिंक इसकी जो है पीडीएफ मिल जाएगी। और इसी के अंदर Success junction लाइव करके एक चैनल है, वहाँ पर हम सारी किताबें डाल देते हैं, पूरे किताबों की पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाती है, तो वो भी आप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए, माचिस की तीली के आगे कौन सा तत्व लगा रहता है, पहले भी ये प्रश्न आ चुका है और पूरा हम आपको पढ़ा चुके हैं इसके बारे में, अभी दो तीन दिन पहले ही ये प्रश्न आया था। सही आंसर है लाल फास्फोरस। इसीलिए कहते हैं कि जो वीडियो है, वीडियो की पूरी एनालिसिस देखा कीजिए। इसकी जो पंद्रह मार्च से अब तक जितने प्रश्न आए हैं उन सबको जो है हमने कवर करके एक ही वीडियो में कवर कर दिया है, और वो उस वीडियो की जो लिंक है वो आपको इसी वीडियो के अंत में इसी स्क्रीन पर मिल जाएगी। उस पर क्लिक करके वो वीडियो जरूर देख करके जाना। छः से सात प्रश्न जो है लगातार उसमें से रिपीट हो रहे हैं। ठीक है, तो माचिस की तीली के टॉप पर फास्फोरस का मसाला लगाया जाता है। यह एक अत्यंत ज्वलनशील रासायनिक तत्व है। इसके अलावा पोटेशियम क्लोरेट, लाल फास्फोरस, ग्लू, पिसा हुआ कांच, सल्फर और स्टार्च की भी इसमें मिलावट की जाती है। ठीक है, चलिए, अब हमने आपको ये भी बताया था कि सफ़ेद फास्फोरस जो है ना वो अत्यंत ज्वलनशील होता है, इसलिए इसे पानी में रखा जाता है। ये भी हमने आपको पहले बताया था जब ये प्रश्न एक बार और आया था। ठीक है, चलिए, काफ़ी सारे प्रश्न रिपीट हो रहे हैं, आगे भी प्रश्न रिपीट होंगे, याद रखिएगा। इसीलिए हमने पर्टिकुलर एक वीडियो ही बना दी है पंद्रह मार्च से अब तक जीके साइंस में जो भी प्रश्न आए हैं। भारत में गाजर घास कब से उगने लगी थी? तो उन्नीस सौ पचपन से भारत में गाजर घास उगने लगी थी। देखिए, तो भारत में सर्वप्रथम गाजर घास पूना यानी कि महाराष्ट्र में उन्नीस सौ पचपन में दिखाई दी थी। ऐसा माना जाता है कि हमारे देश में इसका प्रवेश उन्नीस सौ पचपन में अमेरिका अथवा कनाडा के आयात किए हुए गेहूं के साथ हुआ था, परंतु अल्पकाल में ही यह गाजर घास पूरे देश में एक भीषण प्रकोप की तरह लगभग पैंतीस मिलियन हेक्टेयर भूमि पर फैल चुकी है। जैसा कि आपको पता है, पहले हमारे पास में गेहूँ नहीं हुआ करता था तो हम गेहूँ को आयात करते थे। कहाँ से? हमने कनाडा और अमेरिका से गेहूँ को आयात किया था। उसी के साथ में दो टुकड़ा जो है गाजर घास का आ गया था और आज वही गाजर घास किसानों के लिए सबसे बड़ा दुश्मन बना हुआ है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ लेते हैं।
सियाचिन पर तैनात होने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? जनवरी 2023 का ये प्रश्न है करंट अफेयर का, समझ लीजिए जनवरी 2023 तक के करंट अफेयर के प्रश्न आ रहे हैं, तो जनवरी तक के प्रश्नों को कल वाली हम वीडियो में कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो कैप्टन शिवा चौहान सही आंसर है। देख लीजिए सियाचिन ग्लेशियर लद्दाख, कैप्टन शिवा चौहान दुनिया की सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र में सियाचिन ग्लेशियर में तैनात होने वाली पहली भारतीय महिला अधिकारी बन गई है, ठीक है। एमपीएसआई और वन रक्षक के लिए हम स्पेशल क्लास चालू करने वाले हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट, परेशान मत होइएगा। पूरी जीके कवर कराएंगे, पूरी करंट अफेयर कवर कराएंगे, पूरी साइंस उसमें हम कवर कराने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लेंगे अगर आप आगे व्यापम की किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। करगमल लोक नृत्य जो है किस राज्य का है? तो तमिलनाडु का लोक नृत्य है करगमल या फिर करगमम लोक नृत्य, ठीक है। देखिए तो करगम जो नृत्य है वो भारत के राज्य तमिलनाडु में प्रदर्शित किया जाता है। एक लोक नृत्य है, ऐसा माना जाता है कि कारगम की उत्पत्ति तमिलनाडु के तंजावुर गांव से हुई थी। और आज तीन प्रश्न जो हैं वो सीधे सीधे जो है नृत्यों से तीन प्रश्न आज पूछे गए हैं, ठीक है। तो कल वाली वीडियो में हो सकता है हम थोड़ा सा नृत्यों को भी कवर कर लें, ठीक है ना, या स्टैटिक जीके की अलग से एक वीडियो बना देंगे। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए कि स्टैटिक जीके को करंट के साथ में ही कवर कर लें या फिर स्टैटिक जीके की अलग से वीडियो बना दें, ठीक है। चलिए, जिसमें स्टैटिक जीके में हम कवर कर लेंगे, आपको पूरे नृत्य कवर कर लेंगे और वाद्ययंत्र वाले जो है उनको कवर कर लेंगे, और भी जो प्रश्न आएंगे उनको हम एक अलग वीडियो में कवर कर लेंगे। इनमें से किसे एसिटिक एसिड कहते हैं? तो सिरके को एसिटिक एसिड कहते हैं, जिसका सूत्र है C H three C double O H. Acetic acid का कार्बनिक यौगिक है जिसका रासायनिक सूत्र C H three C double H होता है। एसिटिक एसिड को एथेनॉइक एसिड, एथिलिक एसिड, सिरका एसिड और मीथेन कार्बोक्सिलिक एसिड के रूप में भी जाना जाता है। एसिटिक एसिड किण्वन का एक उपोत्पाद है और सिरका को इसकी विशिष्ट गंध देता है। सिरका में मात्रा के हिसाब से कम से कम चार परसेंट एसिटिक एसिड होता है, ठीक है। और एक पर्यावरण प्रश्न वाला प्रश्न भी आया अभी जस्ट हमारे सामने व्हाट्सएप पे आ रहा है कि पर्यावरण का जो अड़तालीस ए में, आर्टिकल अड़तालीस ए में किसका वर्णन किया गया है? तो पर्यावरण का वर्णन किया गया है, ये भी आप इसमें ऐड कर लीजिएगा। कुछ लोग अभी भी प्रश्न भेज रहे हैं, ठीक है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। जैव विविधता अधिकरण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो सही आंसर है चेन्नई में जैव विविधता अधिकरण का मुख्यालय स्थित है। तो जैव विविधता प्राधिकरण का पर्यावरण की पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के अधीन एक स्वायत्त संस्था है। राष्ट्रीय जैव विविधता अधिनियम 2002 के प्रावधानों को लागू करने के लिए इसकी स्थापना वर्ष 2003 में की गई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? चेन्नई में इसका मुख्यालय स्थित है, यह आपको याद रखना है, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है। मोहिनीअट्टम किस राज्य का लोक नृत्य है? तो केरल का लोक नृत्य है और इसको हम ऑलरेडी कवर करा चुके हैं प्रीवियस वाली वीडियो में, ठीक है ना। तो सारी वीडियो जरूर देख लेना। इससे अच्छा है कि आप एक ही वीडियो जो हमने बना रखी है पंद्रह मार्च से अब तक की जीके साइंस वाली, उसको ही देख लेना, सब कुछ कवर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, मोहिनीअट्टम शाब्दिक व्याख्या मोहिनी के नृत्य के रूप में की जाती है। हिंदू पौराणिक गाथा की दिव्य मोहिनी केरल का शास्त्रीय एकल नृत्य का एक रूप है, ठीक है। कथक भी आज पूछा गया था, ऐसा बोला जा रहा है, तो कथक कहाँ का लोक नृत्य है? उत्तर प्रदेश का है, अब इसी में आपको बता देते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उधरा मगध को किस भारतीय शास्त्रीय नृत्य का अग्रदूत माना जाता है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, कोई इसको बता नहीं पाया, सब तो कला करके आए हैं। तो ओडिसी का जो है इसको अग्रदूत माना जाता है। उधरा मगध को जो है ओडिसी शास्त्रीय नृत्य का अग्रदूत माना जाता है, ठीक है।
बाकी आपको बता दें, अगर आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है, कोई भी कोर्स खरीदना है, चाहे MP patwari, एमपी डी, वो एमपी डीजे, एमपी पुलिस और आपका एमपी वनरक्षक का, अगर आपको कोई भी कोर्स खरीदना है तो चौहान एकेडमी का ऐप डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पर कोई भी कोर्स खरीदने पर पचास परसेंट ऑफ मिल जाएगा अगर आप ये कूपन कोड अतुल टेन लगा देते हैं, ठीक है। तो चार आठ सौ रुपये का एम पी डी जे का वहाँ पर कोर्स है, ये कोड लगाते ही वो सीधे चार सौ रुपये का हो जाएगा। वहाँ पर आपको ज्वाइन करके बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं फ्री जो है इस कूपन कोड का यूज करके सारी फीस जो है वो आधी हो जाएगी। कोई भी टेस्ट सीरीज भी आप वहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। हिंदी की बात करते हैं तो हिंदी में रामायण में कौन सी संज्ञा है यह पूछा गया था, अतिशयोक्ति अलंकार का उदाहरण पूछा गया था, सर्वनाम पूछा गया था, शिक्षा का संधि विच्छेद, ये तो मतलब सुबह आ रहा था, ये इसमें नहीं आता, ठीक है, ये सुबह पूछा गया था, ठीक है। पैराजम्बल हिंदी में आ रहे हैं, सुबह भी हमने आपको बताया था कि पैराजम्बल जो है हिंदी में भी ऐसे सेट करने के लिए आ रहा है, ठीक है। पर्यायवाची पूछा गया था, वर्तनी के आठ से दस प्रश्न सुबह भी आए थे, इस टाइम भी आए थे। अलंकार में एक तो अतिशयोक्ति पूछा था और एक और अलंकार आज पूछा गया था, ठीक है। शुद्ध अशुद्ध वाक्य के दो से तीन प्रश्न पूछे जा रहे हैं, विलोम के दो प्रश्न आए हैं, उपसर्ग प्रत्यय के एक एक प्रश्न आए हैं और कर्तवाच्य कर्मवाच्य से भी एक प्रश्न आया है। चलिए बात करते हैं रीजनिंग की, तो रीजनिंग में एक नया टॉपिक यहाँ पर देखने को मिला है। चलिए बताते हैं आपको। साइलॉग के तीन प्रश्न हैं, सीक्वेंस से लगाने के लिए, एक तरह से पैराजम्बल ही कह सकते हैं ये, मतलब क्या हो गया ये पैराजम्बल लो, इंग्लिश में पैराजम्बल लो, हिंदी में पैराजम्बल लो और ये लो रीजनिंग में भी पैराजम्बल लो, ठीक है ना। तो रीजनिंग में सीक्वेंस से लगाने के लिए जो है एक प्रश्न, एक से दो प्रश्न सीक्वेंस वाले देखने को मिल रहे हैं। चलिए एक प्रश्न डाइस का आया था, सिटिंग जो है वो सर्किल में बिठा करके एक सिटिंग वाला प्रश्न था। कथन निष्कर्ष के तीन प्रश्न, कोडिंग के पाँच से छः, रैंकिंग के दो प्रश्न, नंबर सीरीज के चार प्रश्न, ब्लड रिलेशन के भी एक से दो प्रश्न और अगली आकृति वाले लगभग सात से आठ प्रश्न अगली आकृति वाले आए थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, मैथ्स की बात करते हैं तो सीधे सीधे क्वेश्चन देख लीजिए। मैथ्स का एक क्वेश्चन था दस माइनस दस गुणा दस प्लस दस का आंसर क्या होगा, ठीक है ना। कुछ प्रश्न सिंपल भी होते हैं, ऐसा नहीं कि सारे के सारे कठिन ही होते हैं, ठीक है। चलिए हाइट एंड डिस्टेंस का भी एक प्रश्न देखने को मिला था और ये डिफरेंस वाला प्रश्न लगातार ट्रेंडिंग में बना हुआ है। दो प्रश्न डिफरेंस वाले जरूर आ रहे हैं, किसी में पी पूछ रहे हैं, किसी में रेट पूछ रहे हैं, वही पी आर स्क्वायर पर हंड्रेड स्क्वायर वाला जो है सूत्र लग रहा है, ठीक है ना। तो ये वाला सवाल जरूर लगा करके जाइएगा। एक प्रश्न आता गोले का बाहरी व्यास इक्कीस सेंटीमीटर है, आंतरिक व्यास बीस सेंटीमीटर है, तो गोले की त्रिज्या बताइए, ठीक है। प्रॉफिट लॉस से चार प्रश्न थे, एज से एक से दो प्रश्न था, बट्टा का एक प्रश्न था, बेलन के भी एक से दो प्रश्न देखने को मिले हैं, ठीक है। डीआई बार ग्राफ वाली तीन प्रश्न डीआई के बार ग्राफ वाले आए हैं, सीरीज के एक से दो प्रश्न सीरीज वाले भी आ रहे हैं, जिसमें नंबर सीरीज पूछी जा रही है, वही एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का क्यू, फिर चार का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, छः का क्यू, ऐसे वाले सीक्वेंस पर प्रश्न बना है। परसेंट के चार से पाँच प्रश्न, नंबर सिस्टम के तीन प्रश्न आज देखने को मिले हैं, थोड़े से कैलकुलेटिव थे, कुछ प्रश्न सरल भी थे और कुछ प्रश्न कैलकुलेटिव देखने को मिले हैं। पाई चार्ट के डेली तीन प्रश्न आ रहे हैं, तो पाई चार्ट भी आप जरूर लगा करके जाइएगा, ठीक है। बाकी बात करते हैं कंप्यूटर की, तो कंप्यूटर से अंडू की शॉर्टकट की पूछी गई थी। सिलेक्ट मैटर को अगर आपको रिड्यूस करना है तो कैसे करेंगे, ठीक है। दो प्रश्न मेमोरी से, एम एस एक्सेल से छः से सात प्रश्न, आपका एम एस वर्ड से दो से तीन प्रश्न, I P address से पूछा गया था, I P address मतलब I P address दिया हुआ था, बताया पूछा गया था कि इसमें कौन सा I P address में कौन सा जो है चिन्ह यूज में नहीं लिया जाएगा, ठीक है, तो वो उसमें चिन्ह वगैरह दिया था। आउटपुट इनपुट से भी एक से दो प्रश्न आउटपुट इनपुट यूनिट से पूछे जा रहे हैं डिवाइस से, ठीक है।
चलिए आगे बात करते हैं मैनेजमेंट की। तो देखिए हम आपको स्क्रीनशॉट दिखा देते हैं, ठीक है। तो श्रद्धा वैद्य ने यहाँ पर बताया है, मैंने पूछा सर, मैंने पूछा था मौद्रिक नीति से कौन सा प्रश्न था, तो इकोनॉमिक्स जो आपने पढ़ाया है उससे रिलेटेड दो से तीन क्वेश्चन थे, ठीक है। सुबह भी दो से तीन क्वेश्चन आए थे, इस टाइम भी दो से तीन क्वेश्चन उसी मौद्रिक नीति वाली वीडियो से आए हैं। तो इकोनॉमिक्स की दो वीडियो हमने अपलोड की है, एक तो मौद्रिक नीति वाली और एक जीडीपी और आपका जीडीपी एनएनपी वगैरह। जीडीपी एनएनपी से सुबह प्रश्न आया था, मौद्रिक नीति से इस टाइम प्रश्न आया है। दोनों वीडियो जरूर देख लेना। इकोनॉमिक्स मौद्रिक नीति या फिर GDP NNP by success junction कर देंगे तो वहाँ पर देखने को मिल जाएगा, नहीं तो आपको इस, इस, इसी के अंदर जो है ना एक प्लेलिस्ट बना रखी है हमने, पटवारी पटवारी करके प्लेलिस्ट बना रखी है, उसमें जाकर के सर्च कर लेंगे तो वहाँ पर भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। दोनों वीडियो देख करके जाना अगर आपका एग्जाम है तो, बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए। चलिए इकोनॉमिक्स के बात करते हैं, तीन प्रश्न इकोनॉमिक्स से आए थे। प्रश्न पूछा गया था भारतीय रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों को किस दर पर ऋण देता है, तो बैंक रेट बेस रेट पर जो है ऋण देता है। ये हमने आपको पूरा पूरा कराया है, पूरे मतलब दो प्रश्न यही बन गए थे किस रेट पर देता है, ठीक है। तो ये पूरा bank rate, base rate, S L R, C R R क्या होता है, ये सब बड़ी सिंपल लैंग्वेज में हमने आपको समझा दिया, देसी लैंग्वेज में, ठीक है। महंगाई वगैरह ये सब आप जा करके जरूर देख लेना। योजना से प्रश्न आए थे, अकाउंटिंग के तीन प्रश्न आए थे, विपणन से दो प्रश्न आए थे, नियोजन के तीन प्रश्न और केस स्टडी के चार से पाँच प्रश्न। तो केस स्टडी की भी वीडियो ऑलरेडी हम बना चुके हैं, case study by success junction search करेंगे तो आ जाएगा, ठीक है। वित्तीय प्रबंधन के भी दो से तीन प्रश्न थे। पीक्यूआरएस इंग्लिश में बात करते हैं तो पीक्यूआरएस छः से सात प्रश्न पीक्यूआरएस के आ रहे हैं, इसकी भी वीडियो ऑलरेडी बना रखी है। एक्टिव पैसिव के चार से पाँच प्रश्न, इसकी भी दो वीडियो हमने बनाई है, दोनों वीडियो जाकर के देख लीजिएगा अगर आपका एग्जाम है। शॉर्ट में पूरा हमने रिवीजन करा दिया है। डायरेक्ट इनडायरेक्ट के चार प्रश्न आए थे। ओपा क्यू का एंटोनिम पूछा था, ओपा क्यू का मतलब होता है पारदर्शी, इसका उल्टा हो जाएगा अपारदर्शी, ठीक है। उसके बाद वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पूछे गए थे, एक प्रश्न जो है फिलर का आया था और स्पेलिंग चेक के भी दो से तीन प्रश्न आ रहे हैं। चलिए ओवरऑल बात करते हैं तो ओवरऑल मैथ्स और रीजनिंग को मिलाकर के सत्तर प्लस प्रश्न आपको इसमें देखने को मिले हैं, मैथ और रीजनिंग को मिलाकर के, ठीक है। बाकी आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं जीके और साइंस की, तो लगभग चालीस से बयालीस से तैंतालीस प्रश्न जीके और साइंस को मिलाकर के आए हैं, जिसमें जीके के बीस प्रश्न ही हैं, बीस से बाईस प्रश्न जीके के हैं, बाकी सारे साइंस के प्रश्न हैं। साइंस में कैसे प्रश्न आए हमने आपको बता दिया, साइंस और पर्यावरण दोनों मिलाकर के प्रश्न आ रहा है। एक प्रश्न और अभी आया है, इनमें से कौन सा कुचालक है, ठीक है ना। तो देखिए इसमें ऑप्शन बैकेलाइट दिया हुआ है, तो बैकेलाइट ही आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। प्रश्न अभी लगातार हमारे पास में आ रहे हैं, आपसे भी हमारा निवेदन रहता है कि आप भी अपने प्रश्नों को सेंड कीजिए, आपके नाम के साथ में हम सबसे पहले वीडियो के ऊपर ही आपको बता देंगे, ठीक है। तो बैकेलाइट इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा कि बैकेलाइट जो है वो एक तरह का कुचालक है, ठीक है। बाकी इसमें जर्मेनियम दिया हुआ है, चांदी दिया हुआ है, तो ये सब जो है सुचालक होते हैं, कॉपर दिया हुआ है, सब सुचालक होते हैं, केवल बैकेलाइट जो है वो कुचालक होता है ऊष्मा का और बिजली का, ठीक है। मैनेजमेंट के अठारह प्रश्न हैं, इंग्लिश के पच्चीस प्रश्न पूरे आए हैं, हिंदी के चौबीस प्रश्न आए हैं। आज के कट ऑफ की अगर हम बात करें तो आज का कट ऑफ एक सौ पैंतीस प्लस रहेगा, क्योंकि ठीक ठाक आज का पेपर आया है, ज़्यादा कठिन भी नहीं कह सकते हैं, ज़्यादा सरल भी नहीं कह सकते हैं। तो एक सौ बत्तीस से एक सौ पैंतीस में जो है वो सेफ जोन में है जनरल का, ठीक है।
बाकी टेस्ट सीरीज और आपको कोई भी कोर्स लेना है तो चौहान अकेडमी ऐप डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ से आप जो है कोर्स को परचेज कर सकते हैं। ये कूपन कोड लगाएंगे फिफ्टी परसेंट तुरंत ऑफ मिल जाएगा आपको और आप कोई भी कोर्स जा करके पढ़ सकते हैं, चाहे वन रक्षक, चाहे पुलिस, चाहे एम पी डी जे, कोई भी कोर्स आप वहाँ पर एम पी एस आई का नया बैच चालू हुआ है वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं आधी फीस में ये कूपन कोड लगाने के बाद में, ठीक है। बाकी वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों तक शेयर कर दीजिए। कल सुबह करंट अफेयर की महत्वपूर्ण वीडियो आ रही है, दो वीडियो करंट अफेयर की ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, उन दोनों वीडियो को देख करके जाइएगा। आज वहां से दो दो प्रश्न आए हैं, सुबह ही अपलोड किया, शाम को दो प्रश्न मिल गया, ठीक है। तो जरूर देख करके जाइएगा उन दोनों वीडियो को, ठीक है। बाकी इस नंबर पर अपने प्रश्नों को जरूर शेयर कीजिएगा मेरे भाई। आज इतनी मदद मिल गई हमको, इतने सारे प्रश्न मिल गए और सारे के सारे प्रश्न वेरीफाइड हैं, ठीक है ना। तो जरूर से जरूर इस नंबर पर अपने प्रश्नों को तुरंत भेज दीजिएगा। जैसे एग्जाम सेंटर से बाहर निकले तुरंत हेलो सर मैं ये ये बोल रहा हूँ, ये ये प्रश्न आए हुए थे। जब तक आप जो है सेंटर से स्टेशन तक पहुँचेंगे तब तक काफ़ी सारे प्रश्न आपके दिमाग में आ चुके होंगे और आप हमें भेज चुके होंगे, ठीक है। बाकी जल्द ही मिलते हैं कल सुबह करंट अफेयर वाली वीडियो में। तैयार रहिएगा, नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिएगा। कल सुबह करंट अफेयर वाली वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।